आप सबका स्वागत है हमारे इस चैनल पर फिर से तो दोस्तो आज हम आपके लिए लेकर आए एक सांदा वीडियो तो दोस्तो अगर आप 12 में है या आप ड्रोप लेना चाहरा है तो दोस्तो इस वीडियो को जरूर देखे हमारे चैनल को सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रह है तो चलिए दोस्तो वीडियो को सुरूर करते हैं वीडियो में हम बात करने वाले की आफ्टर ट्वैल्थ फॉर ए पीसी एम स्टूडेंट आपके पास क्या-क्या ओप्शन अवलेबल होते हैं आप कौन-कौन से एक्जाम के लिए अपियर कर सकते हैं एट सेक्टर क्या क् अगर आप त्वैल्थ में पीसी एम वाले स्टूडेंट तक है तो अगर आपके पास त्वैल्थ में पीसी एम सब्जेक्ट हैं तो दोस्तों यहां पे आपके पास तीन ओप्शन होते हैं सबसे पहला आप डिफैन्स में चल जाए थ्रो एंड यह या कोई बीट हैं अट्र इसके इम डारेक्ट सेकेंड आप इंजिनीरिंग की तैयारी करें जैसे की अपना जेई हो गया वगयरा वगयरा साथ में आप देख सकते हैं बीसी एमसी देन पीएचीडी की तरफ ठीके दोस्तों तो यहां पर हम सबसे पहले जो बात करेंगे वो है हमारा डिफैन्स तो दोस्तों डिफैन्स में आपके पास कौन-कौन से ओप्शन या पर अपलेवल है आप्टर 12th PCM तो सबसे पहला जो आता है आपके पास वो आता है एंड यह तो दोस्तों आप एंड एक एक्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं अगर आप डिफैन्स में जाना चाहते हैं यह एक्जाम के लिए आप प्रिपेर कर सकते हैं सेकंड दोस्तों अगर आपने जेई मेंस जेई मेंस एक्जाम अगर आपने दिया है तो दोस्तों यहां पर आपके पास दो ओप्सन आते हैं इस कित्रों एक तो आपका आता है आर्मी में और एक आता है आपका नेवी में डाइरेक्ट यहां पर दोस्तों आपका इंटर्व्यू होगा जो की जो कट ओफ है दोस्तों में इसकी जो कट ओफ है वो क्या होगी दोस्तों अपने यहां पर जेई मेंस की पर्सेंटाइल तो दोस्तों यह तीन ओप्सन आप जेई मेंस का एक्जाम दे रहे हैं या एंडे की तियारी कर रहे हैं तो डिफेंस में आप इस तरीके से जा सकता है और भी नॉर्मल जो रिक्रुमेंट है वो डिफेंस में होती है लेकिन यह जो तीनों है आपकी दोस्तों यह जो है वो ओफिसर पोस्ट के लिए होती है ठीक है दोस्तों सेकेंड आप इंजिनियरिंग की तरफ देख रहे हैं आपको इंजिनियरिंग करनी है तो दोस्तों यहां पर आपके पास उप्षिन आता है आप जयी मेन का एक्जाम दे प्रिप्रेर करें साथ ही आप जयी मेन के बाद जयी एडवांस का एक्जाम दे फोर एनाइटी आपका सबसे पहला वही होना चाहिए कि आप जहीं मेन का एक्जाम दे सेकेंड दोस्तों आप काफी सारे प्राइवेट को लेजों के एक्जाम होता है जैसे की बिट सेट हो गया आपका वी आई प्राइवेट कोलेज में एक्जाम है जैसे की आपका कोमेड के हो गया तो यह आप सारे एक्जाम दे सकते हैं प्राइवेट कोलेज में के लिए साथ ही आप कुछ पर्टिकुलर कांसलिंग में करते हैं जैसे की आपकी जैक होगी चंदीगड वाली कांसलिंग हो गयी आपकी एक और एक आपकी रीब की काउंसलिंग होती है राजस्थान की एमेट सैट होती है आपकी महराश्ट की UPT की यह आपकी होती है दोस्तों UP की तो इस तरह से काफी काउंसलिंग अपने अलग-अलग स्टेट वाले करवाते हैं जही मेन की थरू तो उसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं यह आपका मेन आपका होता है एक इंजिनियरिंग की तरफ अगर आपको जाना है तो थर्ड दोस्तों आपका होता है कि आपको अगर अबर BSC कर लिए BSC MSC तो दोस्तों एक आपके पास आता है कि आप किसी भी नॉर्मल को लेट से BSC कर लें एक दोस्तों आता है BSC MS यह दोस्तों आपके लिए एक बहतरीन ओप्शन हो सकता है रिसर्च में रिसर्च में तो दोस्तों आप लोग जाएं रिसर्च में BSC करें इसके मैं आपको एक्जाम बता दे रहा हूं आई आईie SC R यह दोस्तों सात को ले जाएं यह आपका SCV चैनल के थ्रूबी आडमिशन होता है के भी पीवाई के थ्रूबी आडमिशन होता है और यह आपका दोस्तों आपको आता है ISI, यह दोस्तों केवल Math वाले बच्चों के लिए है, यह जो तीनों है, यह रिसर्च से लेटर है, दोस्तों अगर आप रिसर्च में जाना चाहते हैं, तो आपको यह तीनों एक्जाम जरूर देने चाहिए, ठीक है दोस्तों, यहां पर आपको BS, MS कर आपको PhD भी कर रही जाती है, further, ठीक है दोस्तों, साथ में कुछ मैं आपको पता दूँ, अगर आपकी रूची, food technology, dairy technology या बायो technology की तरफ ज़्यादा है, तो दोस्तों आप ICAR, जो एक्जाम है, वो दें, इससे आपको इंडिया के top college में, agriculture वाले top college में, दोस्तों यहां पर आपको, dairy tech, dairy, food, tech, और, bio tech, यह तीन ब्रांच आपको यहां पर मिलेगी, साथी दोस्तों, एक आपका राजस्थान का एग्जाम भी होता है, जिसे हम, junior Hall colored यह भी आप अगर आप राजस्थान में कें हैं या किसी और स्टेट कें हैं, तो आप यह एग्जाम देना चाहता हैं, तो यहpokeर दें सकता है, ये भी दोस्तों आपका agriculture का है ये भी आपको दोस्तों ये तीनों ही ब्रांच आपको यहाँ पर मिलेगी तो दोस्तों आप ये सभी exam दे सकते हैं इन सभी exam में आपके लिए एक बहतरीन option आपका career option यहाँ पर रहता है अच्छी आपकी job यहाँ पर लग सकती है साथी बच्चों क्लैट का जो commerce वाले बच्चों है वो जो क्लैट देते हैं वो आप अगर मैत वाले बच्चों है तो आप ये exam भी दे सकते हैं अगर आपकी रूची इस तरफ है तो ठीक है दोस्तों तो ये थी आज की हमारी वीडियो की आपको कौन-कौन से exam जरूर देने चाहिए आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए ताकि और भी बच्चों को इन exam के बारवर में पता चल सके तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू और बाई